आपको होटल और रेस्टोरेंट में बनने वाले तीन तरह के सैंडविच बनाना सिखाऊँगा और तीनों ही सैंडविच खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। एक हम बनाएँगे Veg grill cheese sandwich, बिना ग्रिलर से बना के दिखाऊँगा और दो बनाएँगे हम कोल्सलो सैंडविच, दोनों ही अलग अलग टेस्ट में बना के दिखाऊँगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम कोल्सलो सैंडविच बनाएंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी पत्ता गोभी और गाजर ली है। तो पत्ता गोभी को आपने जूलियन काटना है, जितना फाइन जूलियन आप काट सकते हैं उतना फाइन आप इसको काट लीजिए। अगर आप कटिंग नहीं कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से तो आप पत्ता गोभी और गाजर को कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी को जूलियन काट लिया है। इसके बाद आपने पत्ता गोभी के जो लच्छे हैं उनको आपने अलग अलग कर देना है। देखिए इस तरह से, और जो गाजर है इसको भी आपने इसी तरह से काटना है। तो गाजर में आपने एक कट लगा देना है। देखिए इस तरह से कट लगा दीजिए, इससे आपकी गाजर जो है ना वो हिलेगी नहीं। और इस तरह से आपने गाजर को पहले स्लाइस काटना है। स्लाइस काटने के बाद आपने सारी की सारी गाजर को पकड़ना है यहाँ पे इकट्ठा करके, और इसको भी आप जूलियन काट सकते हैं। तो दो तरीके बता दिए, अगर आप कटिंग नहीं कर सकते हैं तो आप इनको कद्दूकस भी कर सकते हैं। और मोटे वाली साइड से कद्दूकस करना है आपने, बारीक वाली साइड से कद्दूकस नहीं करना है। इसके बाद गाजर और पत्ता गोभी को आपने एक बाउल में डाल देना है और एक बाउल में डालने के बाद आपने इसको थोड़ा सा जोर से मैश करना है ताकि ये सब्जियां थोड़ी सॉफ्ट हो जाएं। वैसे हम क्या करते हैं, इसमें थोड़ा सा विनेगर और नमक डाल के छोड़ देते हैं, उससे सब्जियां जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं। बट उससे क्या होता है, सब्जियों का जो पूरा पानी है वो निकल जाता है। तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। इसके बाद आपने इसमें mayonnaise ऐड करनी है। तो देखिए तीन छोटे चम्मच मैंने इसमें mayonnaise ऐड कर दी है। साथ में थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, थोड़ा सा आपने इसमें white pepper powder या ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करना है, थोड़ा सा तीखा करने के लिए सैंडविच को। और अच्छी तरह से आपने mayonnaise को पत्ता गोभी और गाजर के साथ मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से अगर आपको लगता है कि mayonnaise इसमें कम हो रही है तो आप इसके अंदर थोड़ी सी mayonnaise और मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच mayonnaise के और ऐड कर दिए हैं और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो आपकी जो कोल्सलो है थोड़ी सी लटपटी होनी चाहिए, सब्जियां अच्छी तरह से mayonnaise के साथ मिक्स होनी चाहिए। तो ये देखिए हमारी जो कोल्सलो है बनके तैयार हो चुकी है। इसके बाद आपने इसको ना कम से कम आधे घंटे का रेस्ट देना है ताकि हमने जो इसमें सब्जियां ऐड की हैं वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएं। तो इसको ऊपर से कवर कर दीजिए और आधे घंटे का आप इसको रेस्ट दीजिए। और आप इस कोल्सलो को स्टोर करना चाहें स्टोर भी कर सकते हैं, दो दिन तक ये ख़राब भी नहीं होती है, फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और यहाँ मैंने चार पीस brown bread के लिए हैं, साथ में थोड़ा सा सॉल्टेड बटर यूज़ किया है। जो बटर है उसको मैंने हल्का सा मेल्ट कर लिया है। और ये देखिए आपने ना सबसे पहले ब्रेड के ऊपर ना बटर लगाना है, बटर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सैंडविच में। तो इस तरह से आप अच्छी तरह से बटर लगा दीजिए। और मैं यहाँ पे brown bread में बना रहा हूँ, आप चाहें white bread में भी ये सैंडविच बना सकते हैं। तो सारी ब्रेड के ऊपर मैंने देखिए बटर लगा लिया है और आधे घंटे के बाद हमारी जो कोल्सलो है देखिए अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो चुकी है। इसके बाद आपने देखिए ब्रेड के ऊपर ऐसे चम्मच से कोल्सलो लेनी है और ब्रेड के ऊपर रख दीजिए कोल्सलो को। तो इस तरह से ज़्यादा स्टफिंग करना चाहें ज़्यादा स्टफिंग कर सकते हैं, कम स्टफिंग करना चाहें सैंडविच में कम स्टफिंग कर सकते हैं। अच्छी तरह से आपने कोल्सलो को फैला देना है और दूसरी बटर वाली ब्रेड जो है आपने ऊपर रख देनी है। तो इस तरह से सिंपल सा कोल्सलो सैंडविच तैयार हो जाएगा। और जो साइड है आपने कोल्सलो रखने के बाद काटनी है, इससे क्या होगा अच्छी सफाई आएगी आपकी सैंडविच में। नहीं तो जब आप पहले ही साइडें काट देंगे, बाद में कोल्सलो रखेंगे तो ना वो कोल्सलो बाहर निकल जाती है। और इसके बाद आप इसके वन बाई टू या वन बाई फोर कर दीजिए। कि देखिए बन गया ना ईजिली कोल्सलो सैंडविच। अभी इसी कोल्सलो से मैं आपको दूसरा सैंडविच बनाना सिखाऊंगा कि देखिए कोल्सलो बच गए ना, आधी कोल्सलो हम इसमें से निकाल लेते हैं, एक ही सैंडविच के लिए रखेंगे। तो जो बची हुई कोल्सलो है उसमें आपने ना mustard paste या मस्टर्ड कसुंडी पेस्ट ऐड करना है। ये देखिए एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें मस्टर्ड कसुंडी पेस्ट ऐड कर दीजिए। ये मार्केट में ईजिली मिल जाता है। इससे आपकी सैंडविच का टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और फ्लेवर भी चेंज हो जाएगा। तो इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो एक ही कोल्सलो से आपके दो तरह के सैंडविच बन के तैयार हो जाएंगे। देखिए कोल्सलो का कलर भी चेंज हो चुका है। तो इसी तरह से आपने कोल्सलो लेनी है और उसी ब्रेड के ऊपर रख देनी है जो दूसरी ब्रेड के ऊपर हमने butter लगा के रखा था। आप इसमें लगाना चाहें लेट्यूस लीफ भी लगा सकते हैं इसके ऊपर। और ये देखिए क्या ज़बरदस्त हमारा दूसरा तरह का सैंडविच बन के तैयार होगा। तो एक ही तरह के कोल्सलो सैंडविच खा के आप भी बोर हो चुके हैं तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं। और इसके बाद आपने साइड कटिंग कर देनी है। तो ऊपर से जब आप प्रेस करते हैं ब्रेड को हल्के हाथों से प्रेस करना है, ज़्यादा ज़ोर से दबा के आपने साइड कटिंग नहीं करनी है, नहीं तो कोल्सलो जो बाहर निकल सकती है। और ये देखिए बीच से आप इसके वन बाई टू कर दीजिए और इसको सर्व कर दीजिए। तो ये दूसरी तरह का सैंडविच तैयार हो चुका है। अब तीसरी तरह का सैंडविच बनाने सिखाऊंगा। यहाँ मैंने प्याज, तीनों प्रकार की शिमला मिर्च ली है। आप चाहें इसमें मशरूम भी ऐड कर सकते हैं। तो ये जो प्याज है इसमें आपने पहले कट लगाने हैं और थोड़ा मोटा मोटा काटना है। ये देखिए इस तरह से ज़्यादा फाइन चॉप नहीं करना है आपने, ताकि प्याज के चंक्स रहें। और जो शिमला मिर्ची है इसको आप मोटा मोटा जूलियन काटिए और इकट्ठा करके पकड़ना है और इस तरह से आपने इसको मोटे मोटे क्यूब्स में काट लेना है। इसी तरह से हरी शिमला मिर्च को भी काट लीजिए और पीली शिमला मिर्च को भी काट लीजिए। तो ये हमारी देखिए सब्जियों की कटिंग हो चुकी है। इन सबको इकट्ठा कर लीजिए और इसके बाद आपने क्या करना है, एक पैन लेना है, नॉन स्टिक पैन लीजिए, कोई भी पैन लीजिए और उसमें आपने एक चम्मच butter ऐड करना है। मैं यहाँ पे butter में बना रहा हूँ, आप ऑयल का यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं, बट butter से अच्छा टेस्ट आएगा। Butter जैसे मेल्ट हो जाएगा इसके बाद आपने इसमें सब्जियाँ ऐड कर देनी है और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। डेढ़ से दो मिनट तक आपने सब्जियों को थोड़ा सा पका लेना है। वो क्यों? ताकि सब्जियों के अंदर जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और हमारी जो सब्जियाँ हैं वो अच्छी तरह से पक भी जाएँ। तो ये देखिए सब्जियाँ हमारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं। इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है, बिल्कुल थोड़ा सा। साथ में थोड़ा सा आप इसमें oregano ऐड कीजिए, थोड़े से आपने इसमें chilli flakes ऐड करने हैं तीखा करने के लिए। बच्चों के लिए बना रहे हैं, chilli flakes आप स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें ब्लैक पेपर क्रश ऐड किया है और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारा मिक्सचर देखिए तैयार हो चुका है। इस मिक्सचर को आप एक बाउल में निकाल लीजिए और इसको ठंडा कर लीजिए। ज़्यादा टाइम ठंडा होने में नहीं लगेगा, डेढ़ से दो मिनट में ठंडा भी हो जाएगा।
और इसके बाद आपने इस मिक्सचर में ना mayonnaise ऐड करनी है। तो इस मिक्सचर में आपको mayonnaise भी कम डालने की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, इसमें आपने सिर्फ दो छोटे चम्मच भर के इसमें mayonnaise ऐड करनी है और mayonnaise को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। mayonnaise से एक अच्छा टेस्ट आएगा और दूसरा सब्जियां जो है अच्छे से बाइंड भी हो जाएंगी आपस में। तो ये देखिए, mayonnaise को भी मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया सब्जियों के साथ में। अब इसके बाद आपने ना वैसे ही ब्रेड लेने हैं। यहाँ पे मैं white bread का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहे brown bread में भी सैंडविच को बना सकते हैं। उसी तरह से आपने ब्रेड के ऊपर butter लगाना है और butter को आपने ज़्यादा मेल्ट नहीं करना है, उतना ही मेल्ट कीजिए ताकि बटर नाइफ से ब्रेड के ऊपर अच्छी तरह से butter लग जाए। ये देखिए, ब्रेड के ऊपर मैंने अच्छी तरह से butter लगा दिया है। इसके बाद हम इसके ऊपर लेटस लीफ रखेंगे और अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसके बाद आपने देखिए वो मिक्सचर रखना है जो हमने शिमला मिर्च का मिक्सचर बना के तैयार किया है। और इस मिक्सचर को आप ब्रेड के ऊपर अच्छी तरह से फैला दीजिए, चारों कोनों में अच्छी तरह से आपने इसको फैला देना है। इस बार हम ब्रेड की ना साइडें नहीं काटेंगे क्योंकि जो ग्रिल सैंडविच है उसकी साइडें कटिंग नहीं की जाती है। और इसके ऊपर आपने चीज़ रखना है। मैं एक स्लाइस का यूज़ कर रहा हूँ, आप दो स्लाइस रख सकते हैं इसके ऊपर। ऊपर से अच्छी तरह से कवर कर दीजिए। ऊपर वाली साइड में आपने देखिए बटर नाइफ से butter लगा देना है। Butter से ना अच्छा कलर आता है तो आपने butter का यूज़ करना है ग्रिल करने के लिए। तो अच्छी तरह से देखिए मैंने butter लगा दिया है। इसके बाद आपने ब्रेड को इस तरह से उठाना है और यहाँ पे मैं आपको पैन में ग्रिल करके दिखाऊंगा। आपके पास ग्रिलर हो तो आप ग्रिलर का यूज़ कर सकते हैं। पैन में आपने थोड़ा सा butter डालना है और ब्रेड की ऊपर वाली साइड में हमने butter लगाया था उसको ऊपर को ही करेंगे, दूसरी साइड को हमने नीचे को करना है क्योंकि butter हमने पैन में पहले ही डाल दिया है। गैस की फ्लेम आपने एकदम लो रखनी है, एकदम लो फ्लेम है। नीचे वाली साइड से आप पकने दीजिए, फिर आपने इसको पलटी कर देना है। बड़े आराम से पकाना है, आपकी सैंडविच ना एकदम क्रिस्पी बनेगी। और डेढ़ से दो मिनट में एक साइड में अच्छा कलर आ जाएगा, फिर आपने इसको पलटी कर देना है। और कलर देखिए क्या ज़बरदस्त कलर आया एक साइड में। इसी तरह से दूसरी साइड से भी सैंडविच को पकने दीजिए। जो हमने इसमें चीज़ ऐड की है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और ये देखिए हमारा सैंडविच तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर।